मैं यतिवर्य कुमार विजय, आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में होलिका दहन का मुहूर्त क्या है, होलिका दहन के दिन का पंचांग क्या है और होली खेलने के बाद में गहरे रंगों को अपने और शरीर से कैसे छुड़ाया जाए, चेहरे से और शरीर से कैसे छुड़ाया जाए, यह मैं बताऊंगा। और होलिका दहन के समय आप क्या-क्या उपाय करने से क्या-क्या लाभ मिलता है, यह मैं बताने वाला हूं, क्योंकि इस वीडियो में मैं सिर्फ वही उपाय बताऊंगा जो साल में एक बार होली के दिन किए जा सकते हैं। इस वीडियो में मैं अन्य उपाय बताने से पहले आपको एक बिल्कुल अचूक परखा हुआ यति उपाय बताऊंगा। आप मेरे बताए गए इस उपाय को हर कोई एक बार करके खुद आजमा कर जरूर देखें, आपको इसका लाभ अवश्य मिलेगा, मेरा ऐसा विश्वास है। लेकिन सबसे पहले आप सभी दर्शकों को होलिका दहन और होली पर्व की बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामना। आशा करता हूं कि ये रंगों भरा त्यौहार होली का आपके लिए जो है जीवन में खूब अच्छा खुशियों से रंग भर दे और आप अपने सांसारिक और पारिवारिक जीवन में हमेशा खुश रहे, प्रेम से रहे, सुखी रहे, हंसते और मुस्कुराते रहे। और अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि इस होली पर आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं और होली का रंग चेहरे से और शरीर से कैसे छुड़ाया जा सकता है। लेकिन सबसे पहले आपको होली की शुभकामना और नीचे कमेंट बॉक्स में अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप होली की शुभकामना सभी देशवासियों के लिए ज़रूर लिखें। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कि होली के दिन का पंचांग क्या रहेगा यह मैं आपको बता देता हूं और होली का दहन का मुहूर्त क्या रहेगा वह भी मैं आपको बता देता हूं। ये जो भाग है आप थोड़ा ध्यान से देखें, समझें। दिनांक 7 मार्च 2023 मंगलवार का दिन, फाल्गुन मास की पूर्णिमा शाम छह बजकर नौ बजे तक रहेगी और फिर उसके बाद में चैत्र मास कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि शुरू होगी। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र मध्य रात्रि दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा, फिर उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र शुरू होगा। धृति योग रात नौ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा, फिर शूल योग शुरू हो जाएगा। भवकरण शाम को छह बजकर नौ मिनट तक रहेगा, फिर बालवकरण शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात सिंह राशि में गोचर करता रहेगा और होली के दिन का जो राहु काल है दोपहर में तीन बजकर छियालीस मिनट से शाम को पाँच बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। मंगलवार को उत्तर दिशा में दिशाशूल रहता है और अभिजीत मुहूर्त होली के दिन दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से एक बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। होली के दिन गोधूली वेला शाम को छह बजकर चालीस मिनट से सात बजकर चार मिनट तक रहेगी और सूर्योदय जो होली के दिन सवेरे छह बजकर छप्पन मिनट पर होगा। सूर्योदय सुबह छह बजकर छप्पन मिनट पर होगा और सूर्यास्त जो है शाम को छह बजकर बयालीस मिनट पर होगा। होली का दहन का जो शुभ मुहूर्त है शाम को छह बजकर इक्कीस मिनट से रात को आठ बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि होली के दिन क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं और होली का रंग कैसे छुड़ाया जाए। आप में से बहुत से लोग काफ़ी समस्याओं में हमेशा घिरे रहते हैं और कुछ भी होते हैं, समस्या का सामना करना पड़ता है, तो एक बार मेरा यह जो वीडियो है आप ध्यान से देखें। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब करें और फिर घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो आपको सूचना मिल जाए और आप सबसे पहले उसको देख सकें। मेरे से अगर आप फ़ोन पर बातचीत करना चाहते हैं तो केवल रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में आप नंबर जो है स्क्रीन पर देख रहे हैं nine four six two five seven five two nine one पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा मैं पूरे सप्ताह व्यस्त रहता हूँ, आपसे बातचीत नहीं कर पाऊँगा। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि जो होली के दिन पूरे साल में एक ही दिन कुछ ऐसे उपाय है जो किए जा सकते हैं, वह क्या-क्या हो सकते हैं। अलग-अलग समस्याओं के लिए अलग-अलग उपाय मैं आपके लिए लेकर आया हूं इस वीडियो में, तो आप ज़रूर देखें, क्योंकि समाज में रहते हैं, परिवार में रहते हैं, तो कोई ना कोई समस्याएं हमको ज़रूर घेर कर रखती है। कोई कोई समस्याएं तो कम समय के लिए होती है, लेकिन कोई कोई समस्याएं तो बहुत लंबे समय तक भी चलती है। तो आप मेरे इस वीडियो से अगर देखेंगे तो आपको हो सकता है लाभ मिल जाए। मेरा यह वीडियो होली पर सामान्य मान्यताओं पर आधारित है और सबसे पहले तो मैं आपको यह भी बता देता हूं कि कभी भी इस बात का विश्वास नहीं करना चाहिए कि किसी ने आपके ऊपर या व्यापार को बंधन कर दिया है, कोई तांत्रिक क्रिया करवा दी है। यतिवाणी के अनुसार यह सब हमारे मन का ही वहम होता है, इसको हम अंधविश्वास भी कह सकते हैं। और मैं ये जो वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ उपायों के लिए, इसका मतलब यह कतई नहीं है कि कोई अंधविश्वास को मैं बढ़ावा दे रहा हूँ। मेरा उद्देश्य केवल ऐसा है कि आप अगर किसी समस्या से घिरे हुए हैं तो ये जो मैं उपाय बता रहा हूँ वैसा उपाय अगर आप करेंगे तो हो सकता है आपकी समस्याओं का निदान आपको मिल जाएगा। हाँ, लेकिन अगर फिर भी आपका मन ना माने और ऐसा लगे कि कुछ तो कारण ज़रूर है जिसके कारण चलता हुआ व्यापार अचानक बंद हो गया है या ग्राहकी कम हो गई है या व्यापार में पैसा फंस गया है या आपके व्यापारिक संबंध भी बिगड़ रहे हैं या आपका नाम कहीं पर खराब हो रहा है, तो मैं आपको पूर्ण रूप से एक आजमाया हुआ उपाय बता रहा हूं। अगर आप उसको करते हैं तो यकीन माने इसके बाद में सब कुछ आपके मन के अनुकूल होता चले जाएगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
उपाय जो आजमाया है वह इस प्रकार से है, बिल्कुल ध्यान से देखें, नोट कर लें, बार बार सुने, समझे और उसके बाद में करें। यदि किसी ने आपके व्यवसाय अथवा निवास पर कोई तंत्र क्रिया करवा रखी है तो होलिका दहन में एक पूजा करने वाला श्रीफल को अपने व्यवसाय स्थान के अंदर चारों ओर से घुमाकर होम कर दे। यतिवाणी के अनुसार अगर करें तो जिस समय श्रीफल को स्थान पर आप घुमा रहे होते हैं या घुमाया जा रहा होता है, उस समय आप, मैं जो मंत्र बता रहा हूँ वह मंत्र आप याद कर लें और उसको नारियल व्यापार स्थान में या घर में कहीं भी आप घुमाते हैं, क्लॉकवाइज घुमाना है पहली बात तो सीधे हाथ की तरफ से घुमाना है और मैं जो मंत्र बता रहा हूँ उसको सही शब्दों के अनुसार आप कंठस्थ कर लें और वह मंत्र बोलते हुए घर में घुमाएं और फिर उस नारियल को आप होली में होम कर दें। तो जब आप पूजा करने वाला जोटी वाला नारियल अपने घर में या दुकान में, फैक्ट्री में, ऑफिस में, कहीं भी व्यापार स्थान में घुमाते हैं तो उस समय क्या बोलना है आप बहुत ध्यान से देखें। ऐसे तो आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। ओम घंटाकर्ण सर्व विघ्न बंधन दृष्टि दोष, बैठते उठते खाते पीते सामान खरीदते सामान बेचते रुपया लेते रुपया देते, किसी अड़ोसी ने किसी पड़ोसी ने किसी ग्राहक ने किसी अपने ने किसी पराये ने नज़र दोष लगाया हो, किसी ने कोई मैली क्रिया की हो, किसी ने व्यापार बंधन किया हो या कोई देव दोष हुआ हो, तो मम स्थानम रक्षाम कुरु कुरु। इस श्रीफल के साथ ही होलिका में यह जो है श्रीफल दहन कर दे। या जो मंत्र है वो इस प्रकार से है कि जब अपने बोलते हैं मम स्थानम रक्षाम कुरु कुरु, उसके बाद में यह भी बोलना है इस श्रीफल के साथ ही होलिका में दहन हो दहन हो दहन हो। ये जो दहन हो दहन हो तीन बार बोलना है ये मंत्र पढ़ने के बाद में, जब होलिका में आप उसको दहन करेंगे। इतना आपको कर देना है और फिर घर आकर शांति से अपने परिवार के साथ बैठकर होली आदि त्योहार का आनंद ले रहे। अब बढ़ते हैं आगे और कुछ और उपाय देखते हैं। शायद आप पिछले काफ़ी वक्त से ऐसी परेशानियों से गुजर रहे होंगे तो यह उपाय करने से आपको लाभ मिलेगा। और मैं जो उपाय बताता हूँ वह बहुत छोटे और सरल होते हैं। इनको करने से कोई भी साइड इफेक्ट या दुष्प्रभाव नहीं मिलता है।
पहला उपाय यह है, अगर आपके घर में झगड़े ज़्यादा होते हैं और कलेश हर समय बना रहता है तो होली जलने के बाद की राख को एक कटोरी में ले आए और अपने घर के किसी ऐसे स्थान में किसी पॉलीथीन पाउच में बंद करके रख दे जहां वह सेफ और सुरक्षित रहे। और फिर जब चैत्री नवरात्रि आए तो प्रतिपदा को उस दिन इसको बहते पानी में विसर्जन भी कर दे और अपने घर में देवी देवी माता के पूजन करे और कुलदेवी माता के जाप रोजाना सुबह शाम शुरू कर दें। कुलदेवी माता के रोज दो माला जाप आप करें तो इसका फायदा आपको मिलेगा। दूसरा जो उपाय है, पूजा में काम आने वाला पानी भरा नारियल लेकर उसको अपने घर में हर कोने में घुमाकर कपूर, लौंग, गुड़ गुड़ से बनी जो रेवड़ी होती है वो और चटक लाल रंग की थोड़ी सी गुलाल के साथ में इन चार चीज़ों को आप हमेशा होली के दिन होलिका में दहन कर दें। क्या क्या चीज़ें? नारियल और कपूर, लौंग, गुड़ और गुड़ से बनी रेवड़ी और लाल रंग थोड़ा गुलाल लेकर के वह सब होलिका में दहन कर दे तो आपके लिए सभी प्रकार के बंधन जो है इस नारियल के साथ में ही खुल जाएंगे। कलेश, दरिद्रता, रोग आदि सब जो है वह घर से बाहर होलिका में दहन हो जाएंगे। तीसरा उपाय है, होलिका पूजन करने के लिए आप हड़बड़ी बिल्कुल न करें और शांति से और पूरी श्रद्धा से हाथ में अगरबत्ती, कपूर और लाल गुलाल लेकर प्रार्थना करें और प्रहलाद की तरह भक्ति सेवा की शक्ति प्रदान करें और जीवन में आ रही बाधाओं और परेशानियों से मुक्ति प्रदान करें, ऐसी प्रार्थना जरूर करें। चौथा है, होली की शाम को गुड़ और घी की लापसी बनाएं। उसमें नारियल की गिरी के छोटे छोटे टुकड़े, किशमिश, काजू और ऊपर कुछ गुलाब के फूल की पत्तियां लगाकर होली का दहन के समय अग्नि को भोग लगाकर वह लापसी वहीं लोगों में बांट दे। अगर आप यह प्रयोग करते हैं तो आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि यह लापसी का भोग आपके घर में दिवंगत पूर्वजों को भी लगाना है और सबसे आशीर्वाद देने की प्रार्थना भी करना है। पांचवा उपाय है, यह जो उपाय है एक बहुत परफेक्ट उपाय है जो थोड़ा कठिन है, लेकिन अगर चाहे तो आप कर सकते हैं। एक चांदी की चौकी लें जो कठोर हो, उसको केसर से पूजन करें और उस पर चांदी का बरक लगाएं और फिर उसको कुमकुम से पूजन करके होलिका में दहन की जगह ले जाए और मुट्ठी में बंद करके होलिका के चक्कर लगाए जाए और लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते हुए उनके किसी भी मंत्र का जाप आप करते रहे। मुट्ठी में वो पूजन किया हुआ चांदी का चौकी रखें और लक्ष्मी जी के मंत्र करते हुए होलिका जहाँ जल रही हो वहाँ चक्कर लगाते रहे और लक्ष्मी जी से प्रार्थना करते रहे हुए किसी भी मंत्र का जाप भी करें। जब तक आप मंत्र को 28 बार नहीं बोल लेते तब तक चक्कर आपको लगाते रहना है और फिर उसको लेकर घर आ जाए और मध्य रात्रि ठीक 12 बजे बारह बजकर दो या तीन सेकंड जब ऊपर निकल जाए या एक मिनट ऊपर निकल जाए, तब उसको अपनी तिजोरी में चांदी के जो आपने चौकी ली उसको रख देना है। फिर अपने पूर्ण श्रद्धा से नित्य धूप दीप अगरबत्ती से रोजाना उसका पूजन करें तो आपके घर में धन की बरसात भी शुरू हो सकती है। कहने का मतलब है कि आर्थिक परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। छठा उपाय है, यदि आप किसी प्रकार का कोई आपके ऊपर कर्ज है तो होली की रात में यह उपाय करके कर्ज से मुक्ति पा सकते हैं। जिस स्थान पर होली जलती हो उस स्थान पर गुलाल से पूजन करने से, पूजन करें, जहाँ होलिका जलाई जाती है उसके पहले जाए आप और होलिका जलाने वाले स्थान पर गुलाल से थोड़ा पूजन करें। गुलाल से वहाँ पर त्रिकोण बनाएं और उस त्रिकोण को गुलाल से पूरा भर दे और जिससे कर्ज लिया है उसका नाम अपने हाथ की सबसे बड़ी उंगली से लिखें और प्रार्थना करें कि इनका कर्ज से जल्दी मुक्त हो जाऊं। जब होली जले तब आप पान के पत्ते के ऊपर तीन बतासे घी में डुबोया हुआ एक जोड़ा लौंग यानी दो लौंग, तीन बड़ी इलायची, थोड़े से काले तिल व गुड़ की एक डली रखकर तथा सिंदूर छिड़क कर पान के पत्ते से ढक दे और वहाँ पर रख दे। सातवां उपाय है, अब जो आपने पत्ते और छिड़क कर वहाँ ढका है, सात परिक्रमा होलिका दहन हो रही हो वहाँ पर आप करें। प्रत्येक बार जो मैं मंत्र आपको बता रहा हूँ उस मंत्र का जाप करें। एक एक लौंग तिल होलिका में डालते जाए। मंत्र ओम नमो वासुदेवाय, फिर जिसका नाम, जिसके आप कर्ज में डूबे हैं उस व्यक्ति का नाम लेवे। ओम नमो वासुदेवाय, मैं किसी का ऐसे ही नाम ले लेता हूँ, कृष्ण कर्ज विनशयते फट स्वाहा। यहाँ जो मैंने अमुक आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, इस अमुक के स्थान पर जो आपका कर्जदार है उसका नाम लेना है। परिक्रमा करने के बाद में प्रणाम करके सब सामान एक साथ होली में होम कर दे और वापस घर आ जाए। सुबह जल्दी उठकर होलिका का थोड़ा सा राख लेकर बहते हुए पानी में भी विसर्जन करके आ जाए तो वो आपका जो कर्ज है जल्दी से जल्दी उतर जाएगा, ऐसा मेरा विश्वास है। आठवां है, अगर आप कोर्ट केस से परेशान हैं, वह चाहे किसी भी प्रकार का केस है, तो मैं आपको एक बहुत सरल उपाय बता रहा हूँ, आप ज़रूर करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। होली जब पूर्ण जल जाए तो वहाँ से कुछ राख ले आए और एक पीपल के पत्ते पर सीधे साइड में जिधर से रंग हल्का रहता है उस पर लोहे की कील से शत्रु का नाम और मुकदमा नंबर लिखकर बहते हुए पानी में विसर्जन कर दे। होली की राख में तिल्ली का थोड़ा सा तेल मिलाकर पेस्ट बना ले, फिर लोहे की कील से यह लिखना है, तो आपको शत्रु से या कोर्ट केस से मुक्ति मिल जाएगी।
अभी मैंने आठ उपाय आपको अच्छे और शुभ और लाभ पाने के लिए या समस्याओं से मुक्ति के लिए बताए हैं और अब मैं आपको केवल दो उपाय बताऊँगा जो उन माता पिता के लिए या भाई बहन के लिए है जिनके परिवार में किसी लड़की या लड़की को अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए झूठे प्रेम जाल में फंसा कर रखा है। यानी आपके घर में लड़की है और किसी ऐसे लफंगे आदमी ने या ऐसे जो जिसको आप चाहते नहीं हो वो कोई काम का नहीं है, ऐसे लड़के ने अगर आपकी लड़की को फंसा रखा है प्रेम जाल में और वो लड़की मान नहीं रही है तो आप ऐसा जो मैं उपाय बता रहा हूँ वैसा करना तो हो सकता है कि आपको ये जो समस्या है इससे भी आपको मुक्ति मिल जाए। तो मैं क्या कह रहा था कि अभी मैं आपको दो उपाय ऐसे बताऊंगा जो उन माता पिता के लिए या भाई बहन के लिए है जिनके परिवार में किसी लड़के या लड़की को अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए किसी ने झूठे प्रेम जाल में फंसा कर रखा है और किसी भी तरह से हर प्रयास करने के बाद भी अपने परिवार के सदस्य से हर प्रकार, हर प्रयास करने के बाद भी अपने परिवार के सदस्य को ऐसे लोगों से मुक्त नहीं करवा करवा पा रही है कि वो लड़का लड़की को छोड़ दे या जो आपका लड़का है वो, वो लड़की को छोड़ देवे। तो आप मेरा यह जो उपाय है वह आजमा कर ज़रूर देखें। तो यह नमा उपाय होगा। अब अगर आपकी बहन या बेटी या घर की कोई भी महिला या आपका बेटा, भाई या पति आदि किसी अन्य के प्रेम जाल में फंस चुके हैं तो आप एक काम करें, मंदार के दो बड़े पत्ते ले, यानी मंदार यानी कि आंकड़े का जो पत्ता होता है वह आंकड़े के दो पत्ते लेवे और पत्ते के पौधे के रस से, यानी कि उसी पेड़ के जो रस निकलता है पत्ता में से, उसके रस से ही पत्तों को पत्तों के दोनों उल्टी साइड में एक पत्ते पर पुरुष का नाम जो उसका है, जो आपका है, उसका लिखना है, जो आपका लड़का या लड़की जो है प्रेम जाल में फंसे हुए उनका नाम लिखना है। और दूसरी तरफ जिसके जाल में वह फंसा हुआ है लड़का या लड़की, उसका नाम लिखना है। यह नाम भी जो है मंदार के पेड़ के पत्ते पर दूध से ही लिखना है। और जब आप नाम लिख लें तो एक नाम जिससे आपको पीछा छुड़वाना है उस नाम पर काली स्याही या काला रंग थोड़ा सा छिड़क दे और जिसको आपको बचाना है उस पर लाल रंग, कुमकुम आदि छांट दे। यानी जिसको प्रेम जाल से बचाना है उसके लिए तो नाम पर कुमकुम छांटे और जिससे मुक्ति पानी है उसके ऊपर काला रंग या कोई ब्लू स्याही आदि थोड़ा छिड़क दे। तो और उसके बाद में दोनों पत्तों को ऐसे आपस में जोड़े कि एक का नाम इस तरफ से दिखे और दूसरे का नाम उस तरफ से दिखे, यानी कि आपको एंटी के रूप से, जैसे कि यहाँ दोनों के नाम लिखे हुए हैं तो आपको पत्ते ऐसे रखने हैं, दोनों ऐसे नहीं रखने कि दोनों का नाम आमने सामने आ जाए, ऐसे नहीं, ऐसे रखना है उल्टा। ऐसा उल्टा रख के उसको वापस उसके मंदार के दूध से लेप लगाकर चिपका देवें और कुछ देर सूखने के लिए रख दें। जब वह पत्ते सूख जाए तो उनको होली की अग्नि में जलाकर भस्म कर दें। इससे आपको राहत मिलना शुरू हो जाएगी। अगर आप यह उपाय खुद नहीं कर सकते तो किसी जानकार व्यक्ति से भी करवा सकते हैं। इससे आपका जो लड़का है या आपकी जो लड़की है किसी के प्रेम जाल में फंसे हुए हैं तो उससे फिर वह धीरे धीरे ऑटोमेटिक दूर होना शुरू हो जाएंगे। दूसरा उपाय है जो आपको बताऊंगा, वह पहले उपाय से उल्टा होगा। जैसे कि अगर आपका कोई सगा प्रसंगी या घर का सदस्य आपसे नाराज़ होकर कहीं चला गया है या आपका जीवन साथी आपसे अलग रहता हो और आप उनके साथ फिर से रहना चाहते हैं तो पुरुष हो या स्त्री, यह उपाय दोनों के लिए समान ही है, कोई भी कर सकता है। जिससे दो बिछड़े हुए दोस्त या परिवार के सदस्य फिर आपकी तरफ आकर्षित होकर आपके पास लौट आएंगे। लेकिन उपाय करने के बाद में थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा या हर महीने की पूर्णिमा तिथि को होली के बाद भी करना पड़ेगा तो करें। उपाय बहुत सरल है। जो व्यक्ति आपसे दूर चला गया है उसका नाम गिलोय के एक बड़े पत्ते पर शहद से लिखें और लिखने के लिए अनार की कलम का प्रयोग करें और उस नाम के नीचे पंदरिया यंत्र बनाएं और जिधर नाम लिखा है उस नाम को अंदर की तरफ इस प्रकार से पत्ते को गोल बंडल के रूप में बना लेना है और उसको मोड़ी के एक पतले धागे से बांध लेना है ताकि वह पत्ता जो आपने गोल गोल फोल्ड किया है वह खुले नहीं। और फिर उसको घर के अंदर कमरे में उत्तर दिशा में ऊपर की छत की तरफ लटका कर रखना है। अगर यह उपाय आपने श्रद्धापूर्ण से कर दिया तो आपसे बिछड़ा हुआ सदस्य या घर से गया हुआ सदस्य वापस आने के योग प्रबल बन जाते हैं। आप इस प्रकार इस उपाय को भी किसी जानकार व्यक्ति से करवा सकते हैं अगर आप नहीं कर सकते हैं तो। अब मैं आपको कुछ होली के रंग चेहरे और बालों से छुड़ाने के उपाय भी बता देता हूं ताकि आप खूब रंग खेलें और फिर आसानी से अपने चेहरे से रंग को छुड़ा भी लें। इससे आपको होली का आनंद भी भरपूर आएगा और रंग खेलने का मज़ा भी खूब आएगा। होली के बाद में रंगों से छुटकारा पाने के लिए कभी भी गर्म पानी का इस्तेमाल न करें, इससे बालों और चेहरे दोनों का नुकसान होगा। इसके साथ ही ब्लीच करने से भी आप बचें। कई लोगों को लगता है कि बार-बार त्वचा को रगड़ना रगड़ने या बालों को मलने से रंग जल्दी निकल जाता है, लेकिन यह सही नहीं है। ऐसा करना भी हानिकारक हो सकता है। अगर बुरी गुणवत्ता के रंगों के कारण आपकी त्वचा या चेहरे में जलन हो रही है तो शहद के लेप आलू के टुकड़े या फिर जो आजकल टिप टिप डिप डिप वाले जो टी बैग होते हैं उसका प्रयोग करें। चेहरे की त्वचा बेहद नाजुक और पतली होती है, ऐसे में इसका रंग निकालने के लिए साबुन की जगह घरेलू नुस्खों का प्रयोग करना ज़्यादा फायदेमंद होगा। अच्छी आ, होली जो है अच्छाई और एकता का प्रतीक है, ऐसे में इसके रंगों से अपने जीवन को रंगीन बनाएं, परेशानी का कारण न बनने दे रंगों को। अगर चेहरे पर गहरा रंग पुत गया है, आजकल कोडिया रंग कहते हैं या फूल गुलाबी रंग या पक्का रंग कहते हैं, तो अगर ऐसा रंग आपके चेहरे पर, शरीर पर ज़्यादा लग गया है तो आप साबुन की बजाय दही लगाकर चेहरे की मालिश करें तो रंग जो है आसानी से छूट जाएगा। लेकिन कभी भी जब चेहरे पर काफ़ी रंग लगा हो तो साबुन का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इससे रंग आपके स्किन के बारीक छिद्रों के अंदर प्रवेश कर जाएगा और फिर दो चार दिन तक तो वह नहीं निकलने वाला। इसलिए आप दही की मालिश करें या फिर नींबू और बेसन के आटे का घोल बनाकर तैयार रखें, जिसको कई बार हम पीटी भी बोलते हैं, उसमें हल्दी भी डाल सकते हैं आप। और ऐसी नींबू, बेसन और हल्दी के घोल से जो आटे की लोई बनाई जाए तो उसको धीरे धीरे जहाँ जहाँ पर शरीर पर रंग लगा है गहरा, वहाँ वहाँ पर हल्की हल्की मालिश करते करते रहें तो वो कितना भी गहरा रंग क्यों ना हो, आटे में दही मिलाकर पेस्ट बनाकर मालिश करने से वह रंग निकल जाता है। नींबू को रंग पर रगड़ने से कितना भी गहरा रंग क्यों ना हो, वह रंग जो है उतर जाता है। इस प्रकार से आप होली के दिन अपनी समस्याओं के छुटकारे समस्याओं के अनुसार विधि कर लें और आशा के साथ पूर्ण श्रद्धा भी रखें कि इस होली दहन में आपने जो काम किया है उसका शुभ परिणाम आपको आने वाले साल में देखने को मिलेगा। यह था आज के वीडियो में होली पर करने वाले कुछ अचूक उपाय और रंग छुड़ाने के तरीके और होली दहन करने का शुभ मुहूर्त आदि। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में होली की शुभकामना अवश्य लिखें। अगले वीडियो में मैं आपको मार्च महीने का मासिक राशिफल सभी बारह राशियों के लिए बताऊंगा। मैंने मार्च महीने के मासिक राशिफल के तीन वीडियो बनाए हैं। हर वीडियो में चार चार राशियां हैं। उस वीडियो में आप अपनी राशि जरूर देखें। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए, इसको सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक जय जिनेंद्र।